विधान सभा चुनाव की मद्दान की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है तो वहीं बीजेपी के फायर ब्रांड नेता विने कटियार आयोध्या के प्रत्याशियों के चुनाव प्रचार करने के लिए मैदान में उतर चुके हैं और उनके त्वारा चुनावी सभा भी की जा रही है इस चुनावी सभा को लेकर भारती किसान यूनियन के राश्ट्री महासच्यू गंचाम वर्मा ने बड़ा आरोप लगाया है उन्होंने विनय कटियार पर तंज कस्तेवे कहा कि विनय कटियार वर्तमान में कुछ नहीं है उनके आगे अब सिर्फ पूर्व ही लगा है बीजेपी ने कटियार को न तुपत दिया और नहीं स्टार प्रचारग बनाया बीजेपी उनसे प्रचार करने के लिए कह भी नहीं रही है वो खाली है तो लोग लोकल स्टर पर काम करा रहे है उन्होंने कहा कि कटियार मजदूरी लेकर चुनाओं में लोकल स्टर पर प्रचार कर रहे है कटियार आ जाए हैं कुछ दिन बाद नाले में जाएंगे बीजेपी में उनकी जगह नाले में ही है वही किसान अंदोलन्द को लेकर भारतिय किसान यूनियन के राष्ट्रे सची उगंचाम बर्वा ने कहा कि किसानों पर 13 महिने के हुए जुर्म का चुनाओं में बदला लिया जाएगा इस बार किसान बीजेपी को वोट नहीं देगा देखे बिने कटियार जी क्या है बर्तमान में उनके आगे सब लगा है तो पूर वही लगा है बर्तमान में कुछ है नहीं और अगर भारतीय जंता पार्टियों को कुछ समझती ही होती तो एक तो बर्तमान को कोई पत देती दूसरा ना कुछ देती तो इस्टार प्रिशारक बना देती इस्टार प्रिशारक भी नहीं बनाई और ना भारते जन्ता पार्टी उनसे कह रही है कि आप प्रिशार करो यह तो यहां लोकल लोग हैं जो देख रहें कोई खाली है तो कहें चलो भाई हमारे खे और घूम रहे हैं उसका कोई असर नहीं होगा जनता के प्रति क्योंकि जिस समाज से वाते हैं कहते हैं कुर्मी विरादरी से आते हैं कुर्मी विरादरी नब्य परसेंट परतेक्श रूप से खेती करती है और दस परसेंट परतेक्श रूप से खेती करती है यानि इस सो परसेंट उखेती से उसका सम्मंद रहता तेरा महिने के आंदोलन में उनको यह पता नहीं चला कि हां कितने किसान मर गए क्या सही है क्या गलत है वो एक पत्र ही प्रधान मंत्री को लिखते कि भाई इस पर विचार हो जाए तो भी उनके भासर पर हम विचार कर लेते आज वो पांच साल बाद पता नहीं कहां आये है और फिर पांच दिन बाद फिर वो नाला में ही जाएंगे उनका जगा नाला ही है और उनके कोई जगा होगा नहीं भाद देंदा पार्टी में तो फिर हाल उनका कोई असर नहीं है वो पूर्व हो चुके है पूर्व ही रहेंगे